एक छोटा जगह पाता है शैतान, बाद में क्या करेगा, उसमें से बनाएगा और भी जगह लेकर के स्ट्रांग होल्ड बना देगा। एक इंसान के मन के अंदर स्ट्रांग होल्ड तोड़ना कलीसिया का बड़ा जिम्मेदारी है, बड़ा जिम्मेदारी। बनाने के लिए तो सब लोग चाहते हैं, तोड़ने के लिए कोई नहीं चाहते हैं, लेकिन तोड़ने बगैर कोई बना नहीं पा रहे हैं। इसलिए कलीसिया में आते हुए पचास साल होते हुए भी इंसान का जीवन वैसे की वैसे है, थोड़ा से भी बदलावट नहीं है। अच्छे अच्छे वचन तो डाल रहे हैं, सीमेंट कपची सब ला करके रखे हैं, बनाएंगे कहाँ, जगह ही नहीं। बनाने जाएंगे तो वहाँ पहले से गलत चीज़ बना के खड़े हुए हैं, उसको तोड़ने के लिए नहीं दे रहे हैं। तोड़ने नहीं दे रहे हैं तो बनाएंगे कैसे? अगर गलत पौधा जो जगह पकड़ के बैठे उसको उखाड़ेंगे नहीं, सही पौधा को कहाँ लगाएंगे भाई? आपके मन में क्या होना चाहिए मेरे बहन? क्या चीज़ को रोपना है, क्या चीज़ को उखाड़ना है, सोचो तो सही। आप उखाड़ना नहीं देंगे, मैं हम रोपेंगे कैसे? अच्छे पौधा रोपना चाहिए कि नहीं? बीज बोना चाहिए कि नहीं? मन में जगह तो चाहिए ना भाई। उसके पहले जहाँ पर जड़ पकड़ के रहते हैं, जगह पकड़ के बैठे हैं, काफ़ी सालों से पानी खींच खींच के, पानी पी पी करके ऐसी बिना फल से देते हुए, बिना कोई मतलब का, बिना कोई फ़ायदा से आपका जीवन में पूरा कब्जा करके रखने वाले चीज़ों को उखाड़ने बगैर आपके बगीचा में फ़ायदा नहीं होती। यही मसीही जीवन में ये वचन प्रभु मुझे दिया, यही समझाने के लिए। क्यों पास्टर जी आप तोड़ते हो, क्यों आप उखाड़ते हो, क्यों ऐसे ही रहने दो ना, मैं मेरा मन मर्जी से रहने दो ना, आप क्यों मुझे टच करते हो, क्यों मुझे बताते हो ये छोड़ दो, ये छोड़ दो, क्यों बोल रहे हो? दारू छोड़ दो, मूर्ति पूजा छोड़ दो, व्यभिचार छोड़ दो। छोड़ना नहीं है बोलो, <laughs> रखना है बोलो, <laughs> रखना है छोड़ना है? कम से कम निकालने दो, प्रभु निकालेंगे, वचन से निकालेंगे। निकालने के लिए आपका इच्छा है तो निकल जाएगा। आप बोलेंगे नहीं नहीं मुझे रहना है तो रह जाएगा। निकालने के लिए परमेश्वर के वचन में अधिकार है। प्रभु आपको नया व्यक्ति बनाएगा, आपके अंदर नए सिरे से नया आत्मा उत्पन्न करेगा, नया मन देगा, नया दिल देगा, नए सिरे से बनाएगा। पुराना जो उखाड़ गए जाएगा उसको उखाड़ कर समुद्र में फेंक दिया जाएगा, वापस नहीं डाला जाएगा। जो चीज़ को ढा देते हैं, तोड़ डालते हैं, उसको वापस नहीं बनाएंगे, नई चीज़ को बनाएंगे, नए सिरे से बनाएंगे।